Hey everyone, welcome back. So आज के वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हम unlimited numbers of official mail ID create कर सकते हैं और वो भी फ्री में। Okay, so official mail ID का रिक्वायर कहाँ पे आता है, जैसे कि आप uh, सोचो कोई भी एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करनी है आपको, तो वहाँ पे अगर official mail ID रजिस्टर करने के लिए अगर आ, आ, मांग रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, मैं जो स्टेप्स फॉलो करूँगा वो स्टेप्स को फॉलो करके आप भी एक official mail ID क्रिएट करके वो सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, और इसके अलावा आप official mail id को कोई भी एक सीवी या फिर लिंक्डइन का प्रोफाइल क्रिएट कर रहे हैं तो उस टाइम पे भी आप इसको डाल सकते हैं। Okay, so let's see how we can create unlimited numbers of official mail ID with free of cost. Okay, so सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पे क्या करना है, आपको mail डॉट कॉम बोल के आपको सर्च करना है। क्लिक एंटर। जैसे ही आप यहाँ पे एंटर करेंगे आपको इस तरह का पेज दिखाई देगा। ठीक है, तो ये पहला वाला लिंक जहाँ पे लिखा हुआ है free email account register today at mail dot com, यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। ओके, क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का एक पेज दिखाई देगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सिंपल सा स्टेप है, यहाँ पे साइन अप का एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा पेज वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका ईमेल आईडी यहाँ पे डालनी है, यानी कि आप जो ईमेल आईडी जिसके नाम पे क्रिएट करना चाहते हैं उनका यहाँ पे नाम डाल दो। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं, मेरा नाम है नीरज पटेल, तो यहाँ पे मैं नीरज डालता हूँ, देन डॉट डाल के यहाँ पे पटेल डालता हूँ। ओके, और उसके बाद आप क्या करो, आप कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशंस का यहाँ पे नाम डाल दो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं डॉट डालता हूँ और यहाँ पे टी सी एस डाल देता हूँ। ठीक है, ओके, देन क्या करना है, इसका जो आपका जो मेल आईडी क्रिएट कर रहे हैं वो मेल आईडी का एक्सटेंशन क्या होना चाहिए। ओके, यहाँ पे जैसे by default mail dot com है, राइट, तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको बहुत सारे एक्सटेंशन देखने के लिए मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे जॉब कर रहे हैं, राइट, तो यहाँ पे जॉब सेक्शन, एक जॉब सेक्शन है, जॉब के अंदर बहुत सारे यहाँ पे एक्सटेंशन यहाँ पे भरा हुआ है। तो आप इनमें से आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई भी एक एक्सटेंशन, आपका जो mail है उसका एक्सटेंशन यहाँ पे चूज करके उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक अकाउंटेंट हूँ तो मैं यहाँ पे अकाउंटेंट डॉट कॉम डाल सकता हूँ, या फिर आप कोई एक कंसल्टेंट हैं तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डॉट कॉम है ये डाल सकते हो, या फिर computer for you dot com, ऐसे बहुत सारे यहाँ पे आपको ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, ये आप उनमें से कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपका हॉबीज़ रिलेटेड आप मेल आईडी क्रिएट करना चाहते हैं तो इस सेक्शन पे आप चूज कर सकते हैं। ठीक है, देन टेक रिलेटेड अगर मेल आईडी क्रिएट करना चाहते हैं तो इनमें से कोई एक को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कोई भी एक्सटेंशन यहाँ पे चूज कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं एक जॉब करता हूँ और अकाउंटेंट हूँ तो मैं यहाँ पे अकाउंटेंट डॉट कॉम डालता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मेरा Mail आईडी क्या हो जाएगा, Neeraj dot Patel dot T C S at the rate accountant dot com हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले हमको क्या करना है, ये Mail आईडी जो है ये अवेलेबल है कि नहीं हमको चेक करना है। तो यहाँ पे चेक में क्लिक करो। तो चेक में क्लिक करने के बाद आपको ये दिखा देगा कि ये जो Mail आईडी आप क्रिएट करना चाहते हैं वो अवेलेबल है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ओसम, मतलब हमारे जो ये Mail आईडी क्रिएट किए हैं वो अवेलेबल है, ठीक है। देन आपको अगर यहाँ पे अवेलेबल नहीं दिखा रहा है तो आप यहाँ पे थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, कोई दूसरा नाम जैसे Neeraj dot Patel dot T C S हो तो Neeraj dot Kumar dot T C S, ऐसे कुछ भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं और यहाँ पे चेक में चेक करके आपका उस Mail आईडी का अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हैं, ठीक है। देन यहाँ पे पर्सनल डिटेल जैसे कि मिस्टर, यहाँ पे मैं नीरज, यहाँ पे पटेल, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे आप कंट्री यहाँ पे चूज कर सकते हैं। कंट्री में इंडिया से हूँ तो यहाँ इंडिया चूज करता हूँ, ठीक है। देन मेरा बर्थडे है sixteen sorry twelfth six nineteen ninety three, okay. Then यहाँ पे आप क्या करेंगे, एक पासवर्ड चूज करेंगे, ठीक है। कोई भी पासवर्ड, जैसे कि मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देता हूँ, ठीक है। फिर से यहाँ पे री एंटर करने के लिए बोल रहा है तो यहाँ पे फिर से मैं री एंटर कर देता हूँ मेरा पासवर्ड को, ठीक है। और यहाँ पे आप बोल रहे हैं कि पासवर्ड रिकवरी ऑप्शंस, अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसको किस तरह से रिकवर कर सकते हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डाल सकते हैं या फिर बाय ईमेल के थ्रू से वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मेरा नंबर डाल देता हूँ टू थ्री वन सिक्स, ओके। तो यहाँ पे नंबर डालने के बाद यहाँ पे हाँ सेल, यहाँ पे आपका इंडिया हो तो यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करना पड़ेगा आपको सबसे पहला, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर देना पड़ेगा। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे I am not a robot में क्लिक करना है, ठीक है। एंड देन आपको क्या करना है, यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपका प्रोसेस होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। सो कंग्रेचुलेसन्स, यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपका official mail ID successfully create हो चुका है, ओके। देन यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्टिवेट योर अकाउंट नाउ यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे ये स्टेप्स फॉलो होगा और ऑटोमेटिकली आपका अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आपका official mail ID ऑलरेडी यहाँ पे लॉगिन हो चुका है, ठीक है। तो अभी क्या कर सकते हैं, ये official Mail आईडी को आप डाल के कहीं पे भी आपका, जैसे कि कोई भी सॉफ्टवेयर अगर आपको इंस्टॉल करना है तो वो इंस्टॉल कर सकते हैं, या इसके अलावा अगर आपको एक, एक सीवी या फिर कोई भी लिंक्डइन का प्रोफाइल क्रिएट करना है तो वो भी आराम से आप क्रिएट कर सकते हैं इस Mail आईडी को यूज़ करके, ठीक है। तो और दूसरा बात यह है कि अगर इसी mail पे अगर आपको कोई भी एक ओ टी पी या कोई mail आने वाला है तो आप क्या कर सकते हैं, सिंपल mail डॉट कॉम पे जाके इसी Mail आईडी से आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। mail डॉट कॉम पे, remember not in Gmail, it it's in mail dot com, okay.
और यहाँ पे आप अपना इनबॉक्स पे जाके आप क्या कर सकते हैं, अपना mail को चेक कर सकते हैं, ठीक है। सो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, unlimited numbers of official mail ID free में क्रिएट कर सकते हैं। Okay, so thanks for watching. Please don't forget to share, subscribe and like our channel. Take care, bye bye.